मोकामा विधायक अनंत सिंह के मामले में बाढ़ कोर्ट ने पुलिस की रिमांड पर फैसला सुरक्षित रख लिया है। पटना पुलिस की तरफ से बाढ़ कोर्ट में अनंत सिंह को रिमांड पर लेने के लिए अर्जी डाली गई थी। तीन दिन का रिमांड पुलिस की तरफ से मांगा गया था, लेकिन कोर्ट में जब इस मामले पर सुनवाई शुरू हुई तो दोनों ही पक्षों में जबरदस्त बहस की बात सामने आई।
और पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था के बीच विधायक अनंत सिंह को इस गाड़ी में बिठाया जा रहा है और यहाँ से उन्हें बेऊर जेल ले जाया जाएगा।
अनंत सिंह के वकीलों की तरफ से यह दलील कोर्ट में दी गई कि उनसे जो भी पूछताछ हो उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग कराई जाए, पूछताछ मजिस्ट्रेट की निगरानी में हो।
विधायक अनंत सिंह दिल्ली से आज पटना आने के बाद उन्होंने बाढ़ कोर्ट में फैसला किया था।
कोर्ट ने सुनवाई किए जाने के दौरान दोनों ही पक्षों की दलीलों को सुना, जिसके बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया।
अब उन्हें देखिए, यही वो गाड़ी है।
अब इस मामले में कल फिर से उम्मीद है कि कोर्ट खुलने के बाद मजिस्ट्रेट की तरफ से फैसला दिया जाएगा। अनंत सिंह के लिए तीन दिन की रिमांड मांगी गई है, लेकिन कितने दिनों में की रिमांड कोर्ट की तरफ से दी जाएगी, यह देखने वाली बात होगी। फिलहाल अनंत सिंह के वकील पूछताछ की वीडियो रिकॉर्डिंग की बात पर अड़े हुए हैं। आपको बता दें कि अनंत सिंह की पत्नी neelam devi ने मीडिया के सामने आकर यह बातें कही थी। उन्होंने कहा था कि मेरे पति सुरक्षित नहीं हैं। neelam devi ने कहा था कि बेऊर जेल में भी उनकी हत्या करवाई जा सकती है। इसके साथ ही साथ नीतीश सरकार पर भी जमकर आरोप लगाए थे। neelam devi ने इस मामले को लेकर प्रधानमंत्री कार्यालय तक जाने की बात कह डाली। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से वह मुलाकात करेंगी और अपनी बातें उनको कहेंगी। पटना से सेंट्रल डेस्क की रिपोर्ट।